हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज तो मम्मी ने गजब ही कर दिया, सिर्फ एक ही इंग्रेडिएंट से इतनी शानदार आइसक्रीम बनाई कि मैंने सोचा आज तो मैं ही रिकॉर्डिंग करूँगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मम्मी ने ली है फ्रेश क्रीम और ये ही एक इंग्रेडिएंट है जिससे ये पूरी आइसक्रीम बनेगी। इसको मम्मी एक कंटेनर में ले रही है। ये अमूल की फ्रेश क्रीम है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो। फिर मम्मी ने ब्लेंडर से इसे एकदम बढ़िया तरीके से ब्लेंड कर लिया है। इसका टेक्सचर जब तक एकदम गाढ़ा ना हो जाए तब तक मम्मी इसे ब्लेंड करती रहेगी, करती रहेगी, करती रहेगी। आप ये आइसक्रीम खाओगे तो आप सोच में पड़ जाओगे कि सिर्फ एक इंग्रेडिएंट से ऐसी आइसक्रीम कैसे बन सकती है। मेरी मम्मी खाने में तो होशियार थी। और यहाँ पे पाउडर शुगर भी डाल दी है मम्मी ने, एक कप करीबन 250 ग्राम हो गई है। उसके बाद मम्मी ने इसको वापस से ब्लेंड करना शुरू कर दिया है करती, और इसको मम्मी ने करीबन 15 से 20 मिनट ब्लेंड किया है। ये आइसक्रीम इतनी टेस्टी बनी थी कि मैं क्या ही बताऊँ। मैंने सोचा कि अगर मेरी मम्मी इतना अच्छा खाना बना सकती, क्यों ना इसे यूट्यूब पे अपलोड करके जाए और आपको भी इस इन आपको भी इस रेसिपी से इन यहाँ पे और ये ब्लेंड करने लग गई। कुल मिला के 10-10 मिनट के ब्रेक में मम्मी ने इसे 3 बार ब्लेंड किया है, मतलब आधे घंटे के लिए आपको इसको ब्लेंड करना पड़ेगा। अब उसके बाद ये टेक्सचर आएगा और इसका मतलब ये तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा, करीबन 4-5 बूंद जितनी आपको दिख रही है उतनी वनीला एसेंस। इससे आपकी आइसक्रीम में इतनी बढ़िया खुशबू आएगी कि आप सोच भी नहीं सकते। और ये है टूटी फ्रूटी। ये मेरे स्कूल के बाहर वो गोला वाला डाल के देता था, पता नहीं अब वो आता नहीं है, पर ये टूटी फ्रूटी है। फिर इसको हम एक प्लास्टिक के एयर टाइट कंटेनर में इसको डाल देते हैं। डालने के बाद हम इसको अच्छे से सेट भी कर देते हैं। मैं तो अभी रिकॉर्डिंग करते हुए भी मुंह में पानी आ रहा है। उसके ऊपर से वापस से हमने टूटी फ्रूटी डाल दी है, जिससे इसका एकदम लुक एकदम बढ़िया आ जाए। अब हम इस एयर टाइट कंटेनर को एकदम बंद करके रख देते हैं फ्रिज में करीबन 7-8 घंटों के लिए। और 7-8 घंटों के बाद देखिए क्या बन के तैयार हुई है ये आइसक्रीम। आपको जितनी देखने में अच्छी नहीं लग रही होगी उतनी खाने में ही अच्छी थी। अब मम्मी के पास तो स्कूप है, आपके पास चम्मच हो या कुछ भी हो आप ऐसे बना सकते हैं।
तो यहाँ पे एक स्कूप निकाला और ये दूसरा स्कूप। ये आइसक्रीम खा के और बनाइए और इसको एंजॉय कीजिए। और ऊपर से थोड़ी सी टूटी फूटी भी गार्निश कर दी वापस से। अरे यार जल्दी, हाँ अब ये तैयार हुई है, अब ये बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। अगर मेरे पास ऑप्शन होता तो मैं आपको चखाने का तो मैं आपको चखा भी देता। आपको यकीन नहीं हो रहा होगा, ये देखने में जितनी सुंदर है उतनी खाने में भी है। तो इस चैनल को लाइक करना मत भूलना।